ये एक्सिस मार्किंग का दूसरा लेसन है क्योंकि आज में इस वीडियो में आपको एक नई चीज बताने वाला हूं जो हमारे एक वीवर में मुझे कमेंड में ये पुछा था कि हम अगर बाइफोकल लेंस हो तो हम उसमें एक्सिस कैसे लगा है इस बारे में मैंने उनको बत यहां गूझा अगर इसको नगा दू तो यह ऐसा गुद जाएगा यह फ्रेम से बहार हो जाएगा इस तरीके से आप देखिए गलत फ्रेम से बहार हो जाएगा तो एसे सित्ती में हमको क्या करना चाहिए कौन-कौन से एंगल मार्केट में एवलिबल है और उनको कैसे यूज किया जाता है ये वीडियो कम्पलीट उसी के बारे में है मैं आपको बताऊंगा कि 135 जिगरी, 45 जिगरी 150 जिगरी को भी कैसे आप लगास राखते हैं और ये रेडि स्टॉप भी आप ले पाएगे बनेरी ओम टॉप चैनल पर देखते हैं हमारा ये नया स्वीड़ नमस्कार दोस्तों मैं उम्प्रगास आपसदिक स्वानत करता हूँ ओम टॉप चैनल पर दोस्तों 135 एक्सीस हमको लगाना है और हमारा पावर जो भी हो और हमको फ्रेम में भी ऐसे बठाना है कि वो बिल्कुल फर्फेक्ट हो जाए ये पूरा कंप्लेट जाने के लिए चलिए आपको लाइड डेमो देता हूँ तो फ्रेंड आपके मन में सवाल होता है कि बाइफोकल लेंस में 135 या 45 इस टाइप के एक्सीस को कैसे मेनेज करते हैं कितने टाइप के एक्सीस मार्केट में एविलेबर हो चुके हैं और इन ही एक्सीस को खरीद कर आप कोई भी एंगल कैसे लगा सकते हैं तो मैंने यहाँ पर एक चार्ट, एक डाइगराम मैंने खुद बनाया हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो पिछले वीडियो में मैंने इस चार्ट को समझने के लिए और अच्छे से बताया हुआ है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप जाकर देख सकते हैं तो इस चार्ट को बनाने का मेरा मकस्त यही था कि जो इंपोर्टेंस है उसी पर आपका फोकस हो और चार्ट को समझने में असानी हो तो जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बताया है कि यह खड़ी रेखा 190 है और यह आड़ी रेखा 180 है और आपको फोकस करना है कि जब आप 90 के इंगल में है और आपको 135 या 130 लगाना होता है तो आपको अपने left hand side के तरफ मूणा होता है और वहीं पर आपको axis कम लगाना है यानि कि 50 degree का लगाना है तो 90 से आपको नीचे की और जाना है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहा है और वहीं पर अगर आप 20-30 इस टाइप का लगाते हैं और यहाँ पर मैंने निसान लगा दिया है ताकि आपको यह दिखाई दे इसका जो RS राउंड टॉप साइड है जो ताकि यह साप साप समझा आ जाए तो दिक्कत कहां पर होती है मैं आपको बताता हूं जरले इस टैप के lens जो है 180 प्लस में हो तो 180 ready stock मिलता है और minus में हो तो 90 ready stock मिलता है लेकिन अगर ऐसे भी power ऐसे भी number आजाए एक्सिस लगाना आजाए जहां पर आपको 130 degree लगाना हो तो lens नहीं मिलेगा तो फिर आप कैसे लगाएंगे तो यह लिक्कत अब बहुत सारे cities में खतम हो गई है क्योंकि इस टाइप के axis आप यहां पर देख पाएंगे 45 और 35 एक्सिस जो है market में available हो चुक है बाइफोकल लेंस के साथ कहीं कहीं पर 150 का भी मिलता है लेकिन इसको मैं अभी हटा देता हूं क्योंकि सभी जगा यह available नही है तो 90 वादा जो लेंस होगा वो इस तरीके से इसका axis आएगा अब आपको यह लेंस जो है और राइट में लगाना ए यह मैंन classify और आपको इसको राइट साइड में लगाना याने की इस तरब लगाना है इस तरब फिट करना है और इसका जो एक्सिस है वो एक्सिस 130 है तो 130 में हम कोई हिका ciao नहीं है आप इसको जो inge सिधा सिधा इस तरीके से घुमा देंगे यह 130 में हम तो घुमा लिया और इसको सिधा सिधा लाइन खीच लिया इस तरीके से हमने लाइन इसको खीच लिया अब ये हमारा जो जो गुला आ रहा है ये नीचे का जो चांड आ रहा है वो काफी घूमा हुआ नजार आ रहा है जब हम इसको फ्रेम में फीट करेंगे तो वो इधर चला जाता है काफी उपार या फिर इस तरब ज्यादा हट के आ रहा है तो आपको करना क्या होता है इसको थोड़ा सब लेंस को पीछे के और खीचे जहां तक आप खीच सकते हैं यहां तक आप इसको फिट कर पाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आप बड़ी असानी से इसको फिट कर सकते हैं अगर फिर भी आपका फ्रेम यानि कि जब आप लेंगे तो इसी एंगल पी रहेगा तो यह फिर वो सीधा कहलाएगा और आप अटोमेटिक एक्सिस लगा रहेगा तो जैसे आप इसको घुमाएंगे तो यह चांड जो है सेंटर में आ जाएगा इस तरीके से तो आप उसको बड़ी असानी से यहां पर फि एक्सिस हो तो ऐसे में यह इस तरफ घुम जाएगा तो इससे भी दिक्कत होगा क्योंकि हम राइट साइड में इस तैप का फिटिंग नहीं करेंगे क्योंकि यह रॉंग है यह लेप्ट साइट होता है यहां पर लगाना पड़ता है लेकिन किसी-किसी लोगों को राइट स निकालना है जो एक्सिस है वो लगा देना है तो चान आपका आप ओचिट डारेक्शन में घुम जाएगा और सीधा आप लाइन खिज देंगे तो उस तरह किसे आपका लेंज हो है बड़ी असानी से फिट हो जाएगा तो यह होता है 45-35 एंगल ने एक्सिस लगाने का एक आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं और किसी प्रकार के दिक्कत है तो वह भी मुझे बता सकते हैं और भाई वीडियो में अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल भी नभूले यह भी लूंगा एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साहर तक तक लिए नमस्कार जै झालए है झालए है झालए है झालए है